तुला राशी बन गया अत्यंत दुरलब शुब संयोग 11 अक्तूबर रविवार के दिन रवी पुक्षे वैस्वार सित्ती महा संयोग से खुल जाएंगे सरकारी नोकरी के योग नमश्कार दोस्तो जैमातादी आप सभी का स्वागत है दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं 11 अक्तूबर रविवार के राशी फल के बारे में और साथ ही जानेंगे एक ऐसे खास उपाय के बारे में जिसे इस दिन कर लेने से सरकारी नोकरी के रास्ते तक खुल सकते हैं सरकारी कामों में आने वाली बाधाएं तक दूर हो सकती है और आपको अपनी नोकरी में तरक्की ही तरक्की नजर आएगी चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं खास उपाय की आपको बता दें कि रवी पुक्षय नक्षत्र में किये गए उपाय व्यक्ति को अटल और चिरस्थाई नतीजे देने वाले होते हैं इस दिन महासैयोग में आपको धनलाब के लिए भगवान विश्नुजी और मालक्षमी का अभिशेक केसर युक्त दूद से जरूर करना चाहिए और साथ ही ग्यारा लगू नारियल की पूजा करके उन्हें लाल कपड़े में भांद कर धन स्थान में भी रखना चाहिए ऐसा करने से आपके धन में वृत्ती होती है दोस्तो इस दिन आपको एकाशी नारियल का उपाए भी जरूर करना चाहिए अब बात करते हैं उस खास उपाए की दोस्तो इस दिन सुभा जल्दी उठकर सबसे पहले सनान कर सुद्वस्त्र धारन कर ले इसके बाद तांबे के लोटे में शुद्ध जल भरकर कुमकुम वे लाल फूल मिलाकर सुर्य को अरग्य दे दोस्तो इस दिन भगवान सुर्य देव का विदिवत तरीकी से पूजन करने से भगवान सुर्य की विशेश कृपा प्राप्त होती है इसके बाद अदित्य हिर्दे स्तोत्र का पाठ्ध जरूर करना चाहिए ऐसा करने से सूरिय को बल मिलता है वे आतम विश्वास में वृत्धी होती है ऐसा करने से सरकारी नोक्री वे तमाम तरह के सरकारी कामों मुकदमे वाजी में आने वाली बाधाएं समाप्त होती है वे नोक्री में करियर में बेनिफिट प्राप्त होते हैं, नोक्री में तरक्की के रास्ते खुलते हैं, नई नोक्री में आने वाली अर्चनें दूर होती ह दोस्तो इस दिन एक तांबे का छला पुरुष अपने दाएं हाथ की अनामी का उंगली में और इस्त्रियां बाएं हाथ की अनामी का उंगली में जरूर धारन करें जिन लोगों की कुंडली में सूर्य नीच राशी में है शत्रू राशी में है नीच स्थान में है शत्रू भाव में है शत्रू ग्रहों की साथ है पाप परभाव में है शनी राहू केतू की द्रिष्टी से पीडित है कुंडली में सूर्य शुक्र, सूर्य चंद्रमा, सूर्य शनी, सूर्य राहू, सूर्य केतु की युति है या फिर सूर्य की डिगरी कमजोर है, सूर्य बलहीन है, सूर्य तीन या पांच ग्रहों की युति में है तब भी रवी पुक्षे नक्षत्र में कम से कम 700 ग्राम गेहूं का दान किसी भ्रामन को जरूर करना चाहिए इसके बाद सुब मूरत में अपने सामने साफ थाली रख ले और उस थाली में चंदन या कुमकुम से अश्ट दल बना कर उस पर एक नारियल रख दे और अगरवत्ती वेशुद घी का दीपक लगाएं इस नारियल पर लाल फूल चावल फल वेपरसाद चड़ा दे लाल रेश्मी वस्तर ले उसमें से थोड़ा सा हिस्सा इस नारियल पर ठक दे और शेश नीचे बिछा कर उस पर केसर से यह मंत्र लिख दे मंत्र ओम श्रीम हीम क्लीम एम महलक्षमी सवरुपाए एकाशी नाली के राय नमा सर्व सिध्धी कुरु कुरु स्वाहा इस मंत्र को लिख दे इस रेश्मी वस्तर पर नारियल को रख दे और यह मंत्र पढ़ते हुए उस पर 108 गुलाब की पंखडियां चड़ा दे हर पंखडिय चड़ाते समय इस मंत्र का उचारन जुरूर करें ओम एम हीम श्रीम एकाशी नाली के राय नमा इस मंत्र का उचारन करते रहें इसके बाद गुलाब की पंखुडियां हटा कर उस रेश्मी वस्तर में नारियल को लपेट कर थाली में चावलों की धेरी पर रख दें और इस मंत्र की एक माला का जाप कर ले इस मंत्र का जाप कर ले एक माला जाप कर ले उसके बाद अगले दिन से दिवाली तक रोज 21 गुलाब से पूजा करे और उस रेश्मी वस्तर में लिपते हुए नारियल को पूजा स्थान में घर के मंदिर में रख दें इस परकार से एक आशी नारियल को घर में स्थापित करने से अपार असीम वस्तिर धन लाब होता है रविवार के दिन तुला राशी वालों की भाग दोड बन सकती है लेकिन मेहनत से अधूरे काम भी बनते हुए दिखाई देंगे इस दिन सरकारी कामों में सफलता प्राप्त होगी और कारी शेतर पर आपको आगे बढ़ने के अफसर मिलेंगे निवेश से लाब मिलेगा परिवारिक सुख मिलेंगे परिवारिक सदस्यों का साथ आपके अधूरे कामों को पूरा करने में मदद करेगा अचानक धन लाब भी इस दिन हो सकता है गुप्त धन की प्राप्ती भी हो सकती है शिक्षा में लाब मिलेगा प्रेम संबंदों के लिए समय बहतरीन रहेगा निवेश से लाब की प्राप्ती व्यापार में हो सकती है समय आपके अनुकूल है लिए गए फैसलों में आप काम्याब रहेंगे दोस्तों अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगे वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और जैमातादी जरूर लिखें